नमस्कार, India News देख रहे हैं आप। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। कड़ाके की ठंड है, लेकिन इस सर्द के साथ साथ जिंगल बेल जिंगल बेल की धुन हवा में घुलने लगी है। बच्चों को अपने तोहफे का इंतजार है, क्योंकि उन्हें पता है कि उनका सेंटा आएगा और उनके लिए खूबसूरत तोहफे लाएगा। आखिर Christmas के दिन एक बुजुर्ग शख्स क्यों तोहफे बांटता है, या फिर इस त्योहार को 25 दिसंबर के दिन ही क्यों मनाते हैं? ऐसे कई सवाल हैं जो आपके मन में आते होंगे, लेकिन आपने इसे जानने की शायद कोशिश ना की हो। आज हमारा ये वीडियो देखिए, जिसमें इससे जुड़ी तमाम जानकारियां हम आपको देने वाले हैं। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि क्यों मनाया जाता है ये Christmas का त्योहार। Christmas जीसस क्राइस्ट के जन्म की खुशी में सेलिब्रेट किया जाता है, जिन्हें भगवान का बेटा यानी कि सन ऑफ गॉड कहा जाता है। क्राइस्ट से ही बना है Christmas. बाइबल ये ईसाइयों का पवित्र ग्रंथ है, जिसमें जीसस क्राइस्ट के जन्म की तारीख का कोई भी जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन हर साल 25 दिसंबर के दिन उनका ही बर्थडे मनाया जाता है। चलिए अब आपको बताते हैं कि सबसे पहले Christmas कहाँ मनाया गया। कहा जाता है कि 336 ईसा पूर्व में रोम के पहले ईसाई सम्राट के दौर में 25 दिसंबर के दिन सबसे पहले Christmas मनाया गया, जिससे कुछ सालों बाद पोप जूलियस ने ऑफिशियली जीसस क्राइस्ट का जन्मदिवस 25 दिसंबर के दिन मनाने का ऐलान कर दिया। Christmas पर आप बहुत सुंदर सी ट्री देखते हैं, जिसमें खूब सजावट होती है। अब हम आपको बताएंगे कि क्रिसमस ट्री की शुरुआत कैसे हुई। हजारों साल पहले उत्तरी यूरोप में क्रिसमस ट्री की शुरुआत हुई। उस वक्त फिर नाम के पेड़ को सजाकर ये त्योहार मनाया जाता था। कई लोग चेरी के पेड़ की टहनियों को भी Christmas के दौरान सजाते थे, लेकिन जो लोग क्रिसमस ट्री खरीदने में असमर्थ होते थे वो लकड़ी को पिरामिड की शक्ल देकर Christmas मनाते थे। लेकिन वक्त के साथ क्रिसमस ट्री का चलन और बढ़ता गया। अब हर व्यक्ति क्रिसमस ट्री लाता है और उसे चॉकलेट्स, खिलौनों, ढेरों लाइट्स और तोहफों से सजाता है। बच्चे तो सबसे ज्यादा इस ट्री का इंतजार करते हैं। चलिए अब आपको बताते हैं कि सीक्रेट गिफ्ट का खेल कैसे शुरू हुआ। चौथी शताब्दी में एशिया माइनर की एक जगह मायरा, अब तुर्की में सेंट निकोलस नाम का शख्स रहता था, जो बहुत अमीर था, लेकिन उस शख्स के माता-पिता नहीं थे, इसीलिए वो हमेशा गरीबों की मदद करता था, पर छुप के। मतलब वो उन्हें सीक्रेट गिफ्ट देकर खुश करने की कोशिश करता था और इसीलिए Secret Santa के गिफ्ट देने का चलन है। जब निकोलस की कहानी लोगों के बीच पॉपुलर हो गई, तब से Christmas पर बच्चों को तोहफे देने की प्रथा चली आ रही है। क्रिश्चियन देशों में Christmas से पहले ही स्कूलों, कॉलेज और दफ्तरों की छुट्टियां हो जाती हैं। बाजार, सड़कें और मॉल क्रिसमस ट्री से पट जाते हैं। 24 दिसंबर को लोग ईस्टर ईव मनाते हैं और 25 दिसंबर को पार्टी करते हैं, जो 12 दिनों तक चलती है। जी हाँ, 25 दिसंबर को शुरू हुआ Christmas 5 जनवरी तक चलता है। खासतौर पर यूरोप में 12 दिनों तक मनाए जाने वाले इस फेस्टिवल को ट्वेल्थ नाइट के नाम से जाना जाता है। तो ये थी Christmas से जुड़ी वो सारी जानकारियां। अब आप सभी जिंगल बेल के साथ Christmas मनाते हुए खुशियां बांटें। India News की तरफ से आप सभी को merry christmas.